आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, पहाड़ समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनुष्का सिंह। रुक करते हैं उत्तराखंड की खबरों पर। पहली खबर विधानसभा चुनाव से जुड़ी हुई है, जहां पर विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है और साथ ही आचार संहिता भी लागू हो चुकी है, जिसके मद्देनजर अधिकारियों ने राजनीतिक दलों के साथ बैठक करते हुए चुनावों को सफल बनाने में जो तैयारियां हैं उसमें भी प्रशासन जुड़ चुका है। हरिद्वार और गढ़वाल से आप तस्वीरें देख सकते हैं, जहां पर अधिकारियों की समीक्षा बैठक जो है वो आज आयोजित की गई थी, जहां पर आगामी विधानसभा चुनावों को देखते हुए प्रशासन में जो तमाम अधिकारी थे वो इन बैठकों में मौजूद थे और चुनावों को लेकर जरूरी दिशा निर्देश अधिकारियों को दिए गए हैं। अगली खबर रुड़की से है, जहां पर भाजपा के 14 पार्षदों के इस्तीफा देने के बाद आम आदमी पार्टी की प्रेस वार्ता जो है वो आज आयोजित हुई है। इस दौरान आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता नरेश पुलिस ने कहा है कि भाजपा विकास की बात तो करती है, लेकिन विकास के काम नहीं करती है और विनाश का काम करती है। वहीं रुड़की में आम आदमी पार्टी के टिकट की दावेदारी पेश कर रहे कार्यकर्ता नरेश प्रिंस ने कहा कि अगर उनको टिकट भी नहीं मिलता है तो भी वो पार्टी का कार्यकर्ता बनकर पार्टी की सेवा करेंगे।
है वो जो कल नगर निगम के पार्षदों ने इस्तीफा दिया है वो सबसे बड़ा मुद्दा है। भाजपा जो है वो विकास की बात तो करती है, लेकिन जब विकास के मुद्दे आते हैं तो वो विकास नहीं विनाश के कार्य करती है। अभी जो पार्षदों ने इस्तीफे दिए हैं, पहली बात तो यह है कि नगर निगम में काफ़ी समय से मेयर साहब बोर्ड की बैठक ही नहीं बुला रहे थे, लेकिन अब जब बहुत उठापटक के बाद बोर्ड की बैठक भी बुलाई गई तो उसमें जो भी प्रस्ताव कार्य पार्षदों ने वहां पर दिए हैं उन प्रस्ताव कार्यों को नहीं करा गया। कुछ बीजेपी के पार्षदों ने कांग्रेस के पार्षदों के साथ मिलकर उनके प्रस्तावों को गिरा दिया गया और उन्हें जो है एजेंडे से निकाल दिया गया।
केवल रुड़की नहीं है, कई सारी विधानसभाएं उत्तराखंड में जिनमें अभी प्रभारी घोषित नहीं किया गया है। अगर आप हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो इसमें अभी रुड़की में नहीं हुआ है, हरिद्वार में नहीं हुआ है, लक्सर में नहीं हुआ है। प्रभारी घोषित करने की एक प्रक्रिया होती है, चयन की एक प्रक्रिया होती है जिसके कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होते हैं, कुछ मानक होते हैं। तो जो भी हमारा कार्यकर्ता या जो भी टिकट का इच्छुक है तो अगर उन मानकों पे खरा उतरता है तो उसको प्रभारी बना दिया जाता है। तो अभी रुड़की, हरिद्वार और लक्सर में अगर हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो जो लोग भी अभी यहाँ से टिकट के इच्छुक हैं तो अभी वो पूरा मानक पे खरे नहीं उतर रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा विलंब हो रहा है।
आगामी विधानसभा चुनावों को लेकर सभी पार्टियों ने अपनी कमर कस ली है। वहीं भगवानपुर विधायक ममता राकेश ने कहा कि चुनाव को लेकर कांग्रेस ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली है और जनता में अब की बार काफी उत्साह भी देखने को मिल रहा है, जबकि उत्तराखंड की जनता एक बार फिर हरीश रावत को मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहती है।
मुख्यमंत्री जी अभी 20 सितंबर को भगवानपुर में आए थे, उन्होंने भी घोषणा की थी, लेकिन ये कोरी घोषणाएं हैं।
हम्म।
इन घोषणाओं पर अमल भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर ही नहीं पाई है, जिनकी वजह से जनता त्रस्त हो चुकी है।
हम्म।
महंगाई की मार तो है ही, बेरोजगारी आप देखिए, हमारे युवा बेरोजगार हैं, चारों तरफ से चीत्कार कर रहे हैं कि हम रोजगार, सबसे पहला युवा हाथों को रोजगार चाहिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार के इस ओर कोई ध्यान नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो निश्चित रूप से जनता ने मन बनाया है इस बार 2022 में कांग्रेस की सरकार बनाने का, कांग्रेस को बहुमत में लाने का।
अगली खबर चमोली से है, जहां पर लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण को देखते हुए अब जिले में कोविड वैक्सीन को लेकर प्रिकॉशन डोज जो है वो लगाई जा रही है। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग की ओर से पूरी तैयारियां कर ली गई है। यह dose health care worker, frontline worker, 60 से अधिक आयु वर्ग के उन लोगों को लगेगी जो किसी बीमारी से ग्रसित हों। साथ ही दूसरी डोज के बाद 9 महीने का समय पूरा हो गया हो। कोविड वैक्सीन की प्रिकॉशन डोज जो है उसको लेकर इस वक्त प्रशासन जो है उसकी तरफ से भी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र जोशी मठ और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जो है वो बना दिए गए हैं।
को समस्त जो आवश्यक दवाइयाँ हैं और जो भी आवश्यक सप्लाईज हैं उनका अरेंजमेंट करने के लिए उनको बोल दिया है और आवश्यक धनराशि भी उपलब्ध करा दी है। साथ ही साथ हमारे जो पुलिस की टीम्स हैं, उप जिलाधिकारी हैं, उनको निर्देशित किया गया है कि वो मास्क वेयरिंग, सोशल डिस्टेंसिंग का एनफोर्समेंट सुनिश्चित करें ताकि कम से कम हमारे केसेज आएँ। जो हमारे केसेज आ रहे हैं पर हमारे जो अधिकांश हमारे माइल्ड या एसिम्टोमेटिक हैं और होम आइसोलेशन में हैं, स्वस्थ हैं, उन्हीं सबको हमारी जो कोविड किट्स हैं वो उपलब्ध करा दी गई हैं।
वहीं लालकुआ में मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी ने पशु चिकित्सालय का निरीक्षण किया। इस दौरान चिकित्सा अधिकारी ने चिकित्सालय के अंतर्गत आने वाले केंद्रों की जानकारी ली। साथ ही जानवरों के इलाज में इस्तेमाल होने वाली दवाइयों के रखरखाव और उसकी एक्सपायरी के बारे में भी जानकारी ली। वहीं अस्पताल में आने वाले जानवरों के बारे में जानकारी के साथ ही उनमें होने वाली घातक बीमारियों व लक्षणों से बचाव के भी सुझाव दिए गए हैं। इस दौरान उन्होंने जानवरों के वैक्सीन लगाने जाने और ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर पशुओं से संबंधित जानकारी जुटाने के निर्देश भी दिए।
मैं अभी जनपद में मुझे आए हुए 10 दिन, मात्र 10 दिन हुए हैं। मैं अभी ये पहला दौरा है मेरा यहाँ पर। मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि हमारी पशु चिकित्सालयों की स्थिति क्या है, उनके द्वारा जो है पशु पालकों को क्या क्या सुविधाएं दी जा रही हैं। अभी कोई खामी तो आई नहीं है, लेकिन यह है कि हम लोग जो भी विभागीय योजनाएं हैं उनका अधिक से अधिक पशुपालकों को लाभ मिले, यही हमारा प्रयास रहेगा। और जो विभागीय संस्थाओं की जो स्थिति है उसमें भी सुधार करने का मैं प्रयास करूँगा।
वहीं पौड़ी में जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे ने आबकारी विभाग में निरीक्षण कर विधानसभा चुनाव की तैयारियों का जायजा लिया है। उन्होंने संबंधित अधिकारी को निर्देशित किया कि चुनाव के समय अवैध शराब का कारोबार के लिए छापेमारी अभियान में तेजी लाना सुनिश्चित करें। साथ ही उन्होंने निर्देशित किया कि जनपद की सीमाओं पर आबकारी टीम की तैनाती रहे, वहीं नियमित रूप से वाहनों की चेकिंग भी की जाए। साथ ही उन्होंने निर्देशित किया कि ग्रामीण क्षेत्रों में भी छापेमार अभियान चलाए।
आदर्श आचार संहिता प्रभावी हो गया है और इस आदर्श आचार संहिता के दौरान जनपद में जो अवैध शराब होती है या शराब का जो प्रचलन होता है वो काफ़ी संख्या में बढ़ जाता है। उसके सापेक्ष हमारे जो आबकारी विभाग का जो चेक पोस्ट होता है उसको भी हमें एक्टिवेट करना है। मैंने निर्देश दिया है जनपद में जो आने वाले प्रमुख मार्ग होंगे, प्रमुखता से धुमाकोट नेशनल हाईवे जो जहाँ पे जनपद रामनगर से जुड़ता है, साथ में जहाँ पर हमारा कौड़िया बैरियर है जो बिजनौर जनपद से जुड़ता है, लक्ष्मण झूला बैरियर जो तीन जनपदों की सीमा को सम्मिलित है, जिसमें देहरादून, हरिद्वार, टेहरी जनपद की सीमा से लगे हुए हैं, और देवप्रयाग का जो बैरियर है वहाँ पर प्रमुखता से हम लोग को आबकारी का भी टीम को तैनात करना है। साथ में जो उनके द्वारा एनफोर्समेंट एक्टिविटी की जा रही है, छापेमारी की जा रही है, इसमें अभी तक जो है उन्होंने 0 सीजर्स किया है। कोई भी मामला ऐसा संज्ञान में नहीं आया है जहाँ पर कोई बड़ी मात्रा में अवैध शराब को पकड़ा गया है। तो वो भी मुझे लगता है कि उनको अपना एक्टिविटी को और अपने कार्यप्रणाली को सुधार करना पड़ेगा।
वहीं थल तहसील के राजस्व निरीक्षक, उप निरीक्षक और सेवारत चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों ने आज तहसील परिसर में बैठक के दौरान यूनियन का गठन किया, जिसमें यूनियन के सदस्यों ने सहमति से संरक्षण राजस्व निरीक्षक शंकर लाल वर्मा को अध्यक्ष बनाया और इसी यूनियन का गठन होने के बाद सभी पदाधिकारियों ने संगठन के हित में काम करने की शपथ ली।
देखिए, आज तक हमारी जो कार्यकारिणी थी, तहसील कार्यकारिणी, तो बेड़ना के संबंध थी, तो हम लोगों ने सोचा कि हमारे तहसील थल के अलग से कार्यकारिणी का गठन किया जाए। उसमें जो भी हमारी समस्या हो वो समस्या हम आगे तक बढ़ाएं और हमारे अध्यक्ष जी श्री परम सिंह कार्य को चुना गया है। हम उनका सब लोग मिलजुल के सभी सदस्य, सभी पदाधिकारी सभी पूर्ण रूप से सहयोग करेंगे। धन्यवाद।
अगली खबर चंपावत से है, जहां पर देवी धुरा में एसबीआई ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान ने एनआरएलएम समूह से जुड़ी गरीब और बेरोजगार महिलाओं के लिए 21 दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया। आपको बता दें कि सीनियर ट्रेनर मुन्नी बोरा और पार्वती देवी के द्वारा महिलाओं को बुनाई और क्रोशेट पर आधारित प्रशिक्षण दिया जाएगा, जिससे ग्रामीण महिलाओं को अपनी आजीविका चलाने में काफी मदद मिलेगी। पहाड़ी इलाका होने की वजह से यहाँ ऊनी कपड़ों की मांग अधिक रहती है, इसलिए महिलाएं अपना बिजनेस खुद चला सकती हैं।
देवीधुरा में महिलाओं के इस 21 दिवसीय क्रोशनेट का एक प्रशिक्षण कार्यक्रम आरसीटी के तत्वाधान में शुरू हो रहा है। 21 दिनों तक का महिलाएं यहाँ पे क्रोशनेट से रिलेटेड बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाएंगी और उसमें मास्टर ट्रेनर जो हैं पार्वती जी, उनको क्रोशिया से रिलेटेड बहुत सारे आइटम्स बनाना सिखाएंगी, जिससे वो आजीविका संवर्धन कर सकें। और ट्रेनिंग के बाद जो है आरसीटी के माध्यम से उनको हम 2 साल तक हैंड होल्डिंग भी उनका करते हैं और उसके माध्यम से जो है उनको स्वरोजगार स्थापित करने में आरसीटी पूरा पूरा महिलाओं को सहयोग भी देती है।
अगली खबर हरिद्वार से है, जहां पर धनौरी के सैनी ढाबा के स्वामी को रतमऊ नदी के पुल पर पिछले साल 3 लोगों ने हत्या का प्रयास कर जानलेवा हमला करके लहूलुहान हालत में छोड़ दिया था, जिसके बाद डीजीपी के निर्देश पर मुख्य साजिशकर्ता भाजपा ओबीसी मोर्चा के प्रदेश कोषाध्यक्ष अमित सैनी को पतंजलि चौराहे से सोमवार को गिरफ्तार कर लिया गया। वहीं शाहंतर शाह चौकी इंचार्ज गजेंद्र सिंह ने बताया कि आरोपी धारा 307 में के मुकदमे में फरार चल रहा था, जिसको थाना रायवाला पुलिस टीम ने गिरफ्तार किया है। वहीं 2022 चुनाव को लेकर सभी पार्टियां अपनी अपनी तैयारियों में जुटी हुई हैं। तो वहीं विधानसभा पिरान कलियर से आम आदमी पार्टी प्रत्याशी इंजीनियर शादाब आलम ने कहा कि भाजपा सरकार जुमलेबाज सरकार है और किसान विरोधी है। इस सरकार ने महंगाई से जनता की कमर तोड़ दी है और बेरोजगारी इतनी बढ़ गई है कि आज के युवा डिग्रियां उठाए घूम रहे हैं, रोजगार की तलाश में है, लेकिन सरकार रोजगार देने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने कहा कि विकास को लेकर बात करें तो पिरान कलियर एक धार्मिक स्थल है, जहां के विधायक कांग्रेसी हैं, 10 साल राज कर चुके हैं, पर 5 साल से टूटा पड़ा पुल का समाधान नहीं हुआ है। तो वहीं करियन विधायक पर आरोप लगाते हुए शादाब आलम ने कहा कि अगर मेरा चेहरा विधायक के रूप में जनता के सामने आता है तो जनता को सबसे पहले शिक्षा व रोजगार देने का काम किया जाएगा और विधायक निधि विधानसभा वासियों को सौंप दी जाएगी। जनता को इधर उधर नहीं भागना पड़ेगा, वहीं जनता की सेवा के लिए हमेशा उनके द्वार पर ही खड़ा रहूंगा। और इसी के साथ उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल इतना ही। आप मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।